तो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का पार्ट्स ऑफ स्पीच के दूसरे वीडियो में, जिसका नाम है प्रोनाउन। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्रोनाउन चैप्टर, और इस भाग में हम लोग प्रोनाउन का डेफिनेशन, प्रोनाउन के काइंड्स, एग्जाम्पल्स के साथ में हम लोग सीखेंगे। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। The first question is what is pronoun. पहले हम लोग को जाना है प्रोनाउन एक्चुअली है क्या। तो यहाँ पर हम लोग डेफिनेशन देखेंगे। A pronoun is a word that can replace a noun in a sentence. किसी भी सेंटेंस में किसी भी नाउन को रिप्लेस करने के लिए जिस वर्ड का प्रयोग किया जाता है उसे ही हम प्रोनाउन कहते हैं। जैसे यहाँ कोई भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं स्टूडेंट्स। मैं, मैं यहाँ पर एक सेंटेंस लिखता हूँ कि Rahul is my friend, he is good at studies. इस सेंटेंस को देखें, Rahul is my friend, Rahul मेरा दोस्त है, he is good at studies, वह पढ़ने में अच्छा है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जो काम इस सेंटेंस में राहुल कर रहा है वही काम इस सेंटेंस में ही कर रहा है, यानी राहुल का प्लेस यहाँ पर ही ने ले लिया। राहुल एक नाउन है और इसका प्लेस यहाँ पर ही ने ले लिया, इसलिए ही यहाँ पर एक प्रोनाउन है। और इस तरह से कई सेंटेंसेस हम लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल में। I am going to home today evening, आज शाम को मैं घर जा रहा हूँ। तो यहाँ पर आई, मैं, जो भी मेरा नाम होगा, यहाँ मेरा नाम के जगह में आई का प्रयोग हुआ है, यानी नाउन के बदले में। Her aunt will be vacating next week, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उसकी आंट जो है अगले वीक जो है वो छुट्टी पे रहेगी। तो यहाँ पर हर आंट, उसकी आंटी, उसकी, उसकी जगह में कोई भी हो सकती है, वो गीता हो सकती है, वो सीता हो सकती है, कुछ भी उसका नाम हो सकता है। और उसके बदले में यहाँ पर हर का प्रयोग हुआ है, इसलिए हर यहाँ पर क्या है, एक प्रोनाउन है। She is the girl I was talking to you about, यानी वही, यही वह लड़की है जिसके बारे में मैं तुमसे बात कर रहा था। तो सी, सी का तो कुछ नाम होगा ना, तो यहाँ नाम नहीं बल्कि उसके बदले सी का प्रयोग किया गया है, इसलिए यहाँ पर सी क्या है, प्रोनाउन है। और इसी तरह से this is the place where I found my missing bag, यानी यही वह जगह है जहाँ मैंने अपना खोया हुआ बैग पाया था। तो यहाँ पर किसी भी प्लेस के लिए कोई भी प्लेस का नाम होगा, वो यहाँ पर नाम नहीं दे करके उसके बदले यहाँ पर दिस का प्रयोग किया गया है, इसलिए दिस भी यहाँ पर एक प्रोनाउन है। तो I hope student pronoun क्या है ये आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आइए अब हम चलते हैं काइंड्स ऑफ प्रोनाउन। ये प्रोनाउन होते कितने प्रकार के हैं, इसको समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अलग-अलग तरह के नाउन के बदले में हम लोग अलग-अलग तरह के वर्ड्स का प्रयोग करते हैं, इसलिए सारे प्रोनाउन को एक कैटेगरी में हम नहीं रख सकते हैं, इसलिए इसको अलग-अलग कैटेगरी में रखा गया। यहाँ पर हम लोग इसको नाइन कैटेगरीज में बांटे हुए हैं। सबसे पहला जो है उसको हम कहते हैं पर्सनल प्रोनाउंस, दूसरा demonstrative pronouns, then interrogative pronouns, then indefinite pronouns, then possessive pronouns, then reciprocal pronouns, then relative pronouns, reflexive pronouns and intensive pronouns. ये काइंड्स ऑफ प्रोनाउंस हैं और जिस प्रकार के इसके हेडिंग हैं उसी प्रकार के इसके डेफिनेशन भी हैं। तो आइए वन बाय वन हम सभी नाउन्स के डेफिनेशन को समझ लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग जानेंगे पर्सनल प्रोनाउंस के बारे में। क्या है ये personal pronoun? The personal pronouns are I, you, he, she, it, we and they. तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये सारे प्रोनाउंस जो हैं वो बेसिकली सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होते हैं। किसी भी सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है पर्सनल प्रोनाउंस का, ठीक है। तो पर्सनल प्रोनाउंस में I, you, he, she, it, we, they, ये सब सारे वर्ड्स पर्सनल प्रोनाउंस हैं। यहाँ पर हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। I like your dress, I like your dress, इसमें आई पर्सनल प्रोनाउंस है। You are late, you personal pronoun है। He is my friend, he यहाँ पे पर्सनल प्रोनाउन है। It is raining, she is on holiday, we live in England, they come from London. तो इसमें I, you, he, it, she, we, they, ये सब सारे स्टूडेंट्स पर्सनल प्रोनाउंस हैं। तो इसको अच्छे से समझ लेना है। नेक्स्ट है हमारा डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन को समझना बहुत ही आसान है। और demonstrative pronoun is a pronoun use to point a specific people और थिंग्स, किसी भी खास व्यक्ति या वस्तु को इंडिकेट करने के लिए, ठीक है, उसको पॉइंट आउट करने के लिए। खास करके इसमें जो वर्ड्स यूज होते हैं वो होते हैं this, that, these, those. हम लोग जानते हैं कि दिस और दैट ये दोनों सिंगुलर हैं, जबकि दीज और दोज ये दोनों प्लूरल हैं। अब यहाँ पर ये जो दीस है इसका प्रयोग नज़दीक की वस्तुओं को पॉइंट आउट करने के लिए जाता है। दैट का जो है वो दूर में जो होता है उसको पॉइंट आउट करने के लिए किया जाता है। उसी प्रकार दीज का प्रयोग जो नज़दीक में होता है उसको पॉइंट आउट करने के लिए किया जाता है, यानी I mean near की चीज़ों को, और जो चीज़ें फार होती है, दूर होता है, उसके लिए दोज का प्रयोग किया जाता है। हम लोग एग्जाम्पल्स देख लेते हैं students. This car looks better than that car, this car looks better than that car. यहाँ this car, यहाँ स्टूडेंट्स यहाँ पे दिस और दैट जो है ये प्रोनाउन के रूप में प्रयोग नहीं हुआ है, सॉरी, इसको मैं, ये प्रयोग हुआ है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के रूप में, क्योंकि नाउन से पहले this that का प्रयोग होता है तो वो प्रोनाउन नहीं बल्कि एडजेक्टिव के रूप में यूज होता है। यहाँ पर क्या है, मैं इसको क्रॉस करता हूँ, मैं आपको अलग से एग्जांपल देता हूँ। जैसे अगर हम बोलेंगे this is my house, दूसरा है that is your house. इन दोनों सेंटेंस में देखेंगे this is से पता चल रहा है कि कोई नजदीक में एक घर है जिसको बोल रहे हैं कि यह मेरा घर है, and that is your house दूर में कोई घर है जिसको हम पॉइंट आउट करके बता रहे हैं कि वह तुम्हारा घर है, यह मेरा घर है, वह तुम्हारा घर है। तो इस तरह से यह जो है नज़दीक को बोध करा रहा है और वह जो है दूर को बोध करा रहा है। इसी तरह से दीज और those plural में नज़दीक और दूर का बोध कराते हैं। तो students I hope demonstrative pronoun आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा इंटरोगेटिव प्रोनाउंस। बहुत ज़्यादा यूज होने वाला प्रोनाउन है ये। An interrogative pronoun is a pronoun use to ask questions, यानी इंटरोगेटिव ऐसा प्रोनाउन है जिसका प्रयोग क्वेश्चन पूछने के लिए किया जाता है। किसी को भी हम क्वेश्चन पूछते हैं और उसमें जो प्रोनाउन यूज होता है वो इंटरोगेटिव प्रोनाउन कहा जाता है। जैसे example, what are we going to do, हम लोग क्या करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो what word use हुआ है प्रश्न पूछने के लिए हुआ है, तो यहाँ पर व्हाट जो है वो इंटरोगेटिव प्रोनाउन है। उसी तरह से I found this purse, whose is this, यहाँ पर कोई व्यक्ति है जो बता रहा है उसको एक पर्स मिला है कहीं गिरा हुआ, तो बोल रहा है कि मुझे ये पर्स मिला है, मैंने ये पर्स पाया। हुज is this, किसका है ये, तो यहाँ सवाल हो रहा है किसका, तो जिस भी व्यक्ति का होगा उसके बारे में प्रश्न पूछा जा रहा है, इसलिए ये भी है interrogative pronoun. Whom did you give the key to, अब ये पूछ रहा है कि आपने चाबी किसको दिया, ठीक है, होम का मतलब होता है किसको, ध्यान रखना, ये कॉमन डिफरेंस कुछ स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करता है। हुज मतलब किसका, हुम मतलब किसको। ये पूछ रहा है कि तुमने चाबी किसको दिया, तो किसको यहाँ पर एक क्वेश्चन रेज हो रहा है, तो ये भी एक इंटरोगेटिव प्रोनाउन होगा स्टूडेंट्स। तो I hope आपको इंटरोगेटिव प्रोनाउन समझ में आया होगा। Let's go forward. The next one is indefinite pronoun. इसका नाम सही क्लियर हो जाता है, indefinite that is not definite. जो डेफिनेट नहीं है वो इनडेफिनिट है, यानी इसमें हम श्योर नहीं है कि किसके बारे में कहा जा रहा है, कौन सा प्रोनाउन है। A pronoun that does not refer to any person, amount or thing in particular, यानी ऐसे प्रोनाउन जो किसी भी पर्टिकुलर पर्सन, पर्टिकुलर अमाउंट या पर्टिकुलर थिंग को रेफर नहीं करता, उसे हम कहते हैं इनडेफिनिट प्रोनाउन। जैसे यहाँ पर है someone, anything, something, anyone, everyone, इस तरह के जो प्रोनाउंस होते हैं। जैसे हम यहाँ पर कुछ और एग्जांपल्स देते हैं। Someone stole my pen, इसका मतलब होगा किसी ने मेरी कलम चुरा ली। तो ये समवन किसके बारे में कहा गया, किसने चुराई नहीं पता, ये इनडेफिनिट है। तो ऐसे ही प्रोनाउंस को हम इनडेफिनिट प्रोनाउन कहेंगे स्टूडेंट्स, याद रखना। The next one is possessive pronouns. A pronoun including possession is called possessive pronoun. एक ऐसा प्रोनाउन जो पोजीशन, पोजीशन का मतलब होता है अधिकार, जो अधिकार को इंडिकेट करता है, पोजीशन को इंडिकेट करता है, ऐसे प्रोनाउन को हम पजेसिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे mine, ours, yours, his, hers, theirs, ये सब सारे पजेसिव प्रोनाउन है। जैसे this horse is mine, that pen is yours. In sentences में हम देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर माइन, योर्स पोजीशन को बोध करा रहा है, इसलिए इसको पजेसिव प्रोनाउंस कहते हैं। The next one is reciprocal pronoun. We use reciprocal pronoun when each of two or more, two or more subjects is acting in the same way towards the other. यानी यहाँ पर दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं और दोनों व्यक्ति एक दूसरे के साथ सेम एक्शन कर रहे हैं, तो ऐसे में जो प्रोनाउन यूज होता है उसको हम कहते हैं रेसिप्रोकल प्रोनाउन। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल में यहाँ हम देखते हैं John and Mary love each other, यानी दोनों ही सेम एक्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पर मान लो कि ये मैरी है और ये जॉन है, तो लव ईच अदर यानी ये भी इससे लव करता है और ये भी इससे लव करती है। सॉरी, यहाँ पे उल्टा हो गया, ये मैरी है, ये इसको लव करती है और ये इसको लव करता है, यानी दोनों सेम एक्टिविटी कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर ईच अदर या वन अनदर ऐसे वर्ड्स जो है रेसिप्रोकल प्रोनाउन कहा जाता है। Peter and David, Peter and David hate each other, ये दोनों एक दूसरे से हेट करते हैं, नफरत करते हैं, यानी पीटर भी डेविड से नफरत करता है और डेविड भी पीटर से नफरत करता है, दोनों सेम एक्टिविटी कर रहे हैं, तो यहाँ पर ईच अदर। तो स्टूडेंट्स एक कंफ्यूजन रहता है कि हमको ईच अदर का प्रयोग कहाँ पे करना है और वन अनदर का प्रयोग कहाँ पे करना है। बहुत ही सिंपल है, अगर कोई भी एक्शन सिर्फ दो लोगों के बीच में हो रहा है तो वहाँ पे हम ईच अदर लगाएंगे, और अगर कोई भी एक्टिविटी तीन या तीन से अधिक लोगों के बीच हो रहा है, थ्री प्लस लोगों के बीच हो रहा है, तो वहाँ पे हम वन अनदर का प्रयोग करेंगे। दोनों का अर्थ होता है एक दूसरे को या एक दूसरे से। जैसे यहाँ पर आप देखें कि जॉन एंड मैरी, यहाँ दो लोगों का वर्णन है इसलिए ईच अदर लगा है। पीटर एंड डेविड, यहाँ भी दो लोग हैं इसलिए ईच अदर लगा है, लेकिन यहाँ पर अधिक लोग हैं। The ten prisoners were all blaming one another, यहाँ पर टेन प्रिजनर्स हैं। प्रिजनर का मतलब होता है कैदी, जो जेल में रहते हैं। दसों जो जेल, अ, कैदी हैं ये एक दूसरे के ऊपर ब्लेमिंग कर रहे हैं, यानी आरोप लगा रहे हैं। तो यहाँ दो से अधिक लोग हैं इसलिए वन अनदर का प्रयोग किया गया। Both teams played hard against each other, यहाँ दो टीम हैं तो दोनों टीम जो है एक दूसरे के खिलाफ जो है बहुत ही, आ, अच्छी तरह से खेले, बहुत ही हार्ड कोशिश किया लोगों ने, टीम्स ने। तो यहाँ दो की, आ, दो के बारे में बताया गया है इसलिए ईच अदर का लगाया गया। उसके बाद we gave each other gifts, यहाँ दो लोग हैं, दोनों ने एक दूसरे को गिफ्ट की दिया, एक ए है एक बी है, ए ने बी को गिफ्ट दिया और बी ने ए को गिफ्ट दिया, दोनों सेम एक्टिविटी किए तो इसलिए ईच अदर लगाया गया। Why don't you believe each other, दो लोग हैं जो एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर रहे हैं, तो तीसरा यहाँ सवाल पूछ रहा है कि तुम दोनों एक दूसरे पर विश्वास क्यों नहीं करते हो, यानी ए बी पर विश्वास क्यों नहीं करता है या बी ए पर विश्वास क्यों नहीं करता है, सेम एक्टिविटी। तो इस तरह के जो ईच अदर या वन अनदर किसी भी सेंटेंस में यूज होता है प्रोनाउन के रूप में, तो उसको हम रेसिप्रोकल प्रोनाउन कहेंगे।
नेक्स्ट है स्टूडेंट्स रिलेटिव प्रोनाउंस। इसको भी समझना बेहद ज़रूरी है क्योंकि ये सेंटेंसेस में बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। A relative pronoun is a word that is used to connect an independent clause to a dependent clause. अगर आप क्लॉज पढ़े होंगे तो आपको पता होगा एक इंडिपेंडेंट होता है, एक डिपेंडेंट होता है। इसको दूसरे शब्दों में हम लोग इंडिपेंडेंट क्लॉज को प्रिंसिपल क्लॉज भी कहते हैं और डिपेंडेंट क्लॉज जो प्रिंसिपल क्लॉज के ऊपर डिपेंड करता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ आप देख सकते हैं, I saw a man who was blind. यहाँ देखिए क्या कह रहा है कि मैंने एक व्यक्ति को देखा जो अंधा था। यहाँ दो सेंटेंस हैं। अगर आप देखेंगे I saw a man, इसका कंप्लीट सेंस है, ये अपना मीनिंग बताने के लिए इसके ऊपर डिपेंड नहीं है, इसलिए ये हमारा है प्रिंसिपल क्लॉज। लेकिन who was blind, जो अंधा था, जो अंधा था कौन अंधा था, तो I saw a man, ये मैन अंधा था। तो इसको अपना मीनिंग क्लियर करने के लिए इस सेंटेंस के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा, इसलिए इसको कहते हैं डिपेंडेंट क्लॉज। ठीक है, सॉरी डिपेंडेंट क्लॉज। तो यहाँ पर आप देखिए एग्जाम्पल्स में, Sheela who is a teacher also works as a social worker, यानी ये कह रहा है कि Sheela also works as a social worker. Sheela जो है एक सोशल वर्क के रूप में भी काम करती है, जो कि एक टीचर है। तो यहाँ पर who is a teacher, ये क्या है, एक डिपेंडेंट क्लॉज है, और यहाँ पर who word जो यूज किया गया है ये एक रिलेटिव क्लॉज के रूप में यूज किया गया जो ये दोनों सेंटेंसेस को रिलेट कर रहा है, यानी इंडिपेंडेंट क्लॉज को डिपेंडेंट क्लॉज के साथ क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है। उसी तरह से the car that was stolen last month was found in a river. जो कार जो है चोरी हो गई थी पिछले मंथ, वो एक नदी में बरामद हुआ है, एक नदी से मिला है। तो that a car that was, एक कार जो की, तो यहाँ पर दैट जो है रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज हुआ है। उसी तरह से यहाँ पर होम रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज हुआ है। Students I hope relative pronoun आपको समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं next one, that is reflexive pronoun. Reflexive pronoun जो कि खुद अपने ही ऊपर फोकस करता है, सब्जेक्ट जो है ये खुद के ही ऊपर क्या करता है, फोकस करता है। जैसे डेफिनेशन देख लेते हैं, A reflexive pronoun is a specific type of pronoun that is used for the object of a verb when it refers to the same noun as the subject of that verb. यानी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो है वो किसी भी वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में काम करता है और ऑब्जेक्ट के रूप में काम करते हुए वो रिफ्लेक्ट करता है किसके ऊपर? सब्जेक्ट के ऊपर। ठीक है, तो उसको हम रिफ्लेक्टिव प्रोनाउन कहते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। तो एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। I hope you enjoy yourselves at the party tonight. यहां पर क्या कहता है कि मुझे आशा है कि आपने पिछली रात जो है वो पार्टी को अच्छे से एंजॉय किया। तो you enjoy your selves, देखिए you subject है, एंजॉय वर्ब है और your selves यहाँ पर ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर your self किसके ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहा है? यू के ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहा है। ठीक है, जैसे I cook my food myself, मैं अपना भोजन खुद बनाता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि my self जो है वो रिफ्लेक्ट कर रहा है किसको? आई को, यानी सब्जेक्ट को। यहां पर आप देखेंगे कुछ ऐसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जैसे आई का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो जाता है my self, उसी तरह से वी का हो जाता है आर सेल्फ्स। तो यहां पर ध्यान देना है, सेल्फ का प्लूरल सेल्फ्स होता है। अगर सिंगुलर है तो सेल्फ होगा और प्लूरल है तो सेल्फ्स होगा। जिस तरह से आप यहां देख सकते हैं, I hope you enjoy yourselves, यहां you plural में है। उसी तरह से we need to believe in ourselves more, यानी हमें अपने बीच और भी ज्यादा भरोसा करने की जरूरत है, विश्वास करने की जरूरत है। तो यहाँ पर देखिए वी के साथ आर सेल्फ्स का यूज किया है, जो रिफ्लेक्ट कर रहा है किसको? वी को रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो ऐसे ही प्रोनाउंस जो नाउन के ऊपर रिफ्लेक्ट करते हो वो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहलाते हैं। I hope आपको समझ में आएगा students. So let's go forward and the next one is intensive pronoun. आपको थोड़ा सा यहाँ पर नहीं समझ पाने पर कंफ्यूजन क्रिएट होगा, लेकिन अगर आप समझ जाएंगे तो इंटेंसिव प्रोनाउन आपको समझ में आ जाएगा। इसमें भी सेल्फ और सेल्फ्स ही लगा हुआ रहता है, सेल्फ और सेल्फ्स का ही प्रयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर क्या करते हैं कि सेल्फ और सेल्फ्स के ऊपर हम एम्फेसिस डालते हैं, यानी इस पर ज़्यादा जोर डाल करके बोलते हैं। एक सेंटेंस है कि मैं अपना भोजन खुद बनाता हूँ, इसमें खुद पर ज़्यादा जोर नहीं दिया जा रहा है, तो ये हमारा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। लेकिन अगर बोलेंगे मैं खुद ही अपना भोजन बनाता हूँ, तो यहाँ खुद के ऊपर जो है हम ज़्यादा जोर डाल रहे हैं, तो ये हो जाएगा इंटेंसिव प्रोनाउन। यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं। पहले definition, an intensive pronoun is a pronoun that refers back to the subject of a sentence in order to emphasize it. Emphasize it मतलब इस पर जोर डालने के लिए। The prime minister himself appeared at the rally. अब देखते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज का जो है वो रैली निकलता है। अब रैली में प्रधानमंत्री खुद आ गए, तो ये बड़ी बात है, अनएक्सपेक्टेड है। तो इस तरह से जोर डालकर बोला जा रहा है कि prime minister himself appeared at the rally, तो यहाँ हिमसेल्फ पर ज्यादा जोर डाला जा रहा है, इसलिए इंटेंसिव प्रोनाउन है। उसी तरह से she herself drives her car, वह अपना कार खुद ही चलाती है, तो यहाँ खुद पर ज्यादा जोर डाला जा रहा है, सेल्फ के ऊपर ज्यादा जोर डाला जा रहा है। तो इस तरह के प्रोनाउंस जो है वो इंटेंसिव प्रोनाउंस हैं। तो रिफ्लेक्सिव और इंटेंसिव के ऊपर आपको थोड़ा सा डिफरेंट को समझना पड़ेगा, क्योंकि रिफ्लेक्सिव जो है वो सेल्फ के ऊपर ज़्यादा जोर नहीं डालता, लेकिन इंटेंसिव जो है ज़्यादा जोर डालता है। तो I hope reflexive और इंटेंसिव के रूप, अ, आपको समझ में आ गया होगा दोनों। सो, यहाँ पर आपको याद रखने के लिए कुछ ऐसे टेबल वाइज यहाँ पर बना करके दिया गया है, आप इसको इस तरह से याद कर सकते हैं। जैसे पर्सनल प्रोनाउन में तो आप समझ गए कि उसमें I, you, we, he, she, it आता है। और यहाँ पर आप पजेसिव में देखिए, पजेसिव प्रोनाउन को समझना बहुत आसान है। इसमें क्या है, mine, yours, his, hers, ours, theirs, ये पजेसिव प्रोनाउन है। यहाँ एग्जाम्पल के लिए the white car is mine. उसी तरह से रिफ्लेक्सिव में ये सारे वर्ड्स आ जाते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल दे दिया गया है, he injured himself playing football. उसी तरह से रेसिप्रोकल, ईच अदर और वन अनदर आता है, याद रखने में आपको बहुत ही आसानी होगी, they really hate each other. उसी तरह से डेमोन्स्ट्रेटिव को this that और this those से याद रख सकते हैं, this is a new car. उसी तरह से इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव में आप देखेंगे who, that, why, where, when, whatever, इस तरह का इंट्रोगेटिव जिससे सवाल पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। और इनडेफिनिट जो डेफिनिट ना हो, जैसे anything, anybody, anyone, something, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो स्टूडेंट्स। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि मैंने कहा था कि इसमें कुछ एक्सरसाइज भी होंगे जो आपको सॉल्व करना होगा। अगर आप इसको अच्छी तरह से समझ जाते हैं तो आप बहुत ही आसानी से इस एक्सरसाइज को सॉल्व करें। अगर आप इस एक्सरसाइज को आसानी से सॉल्व कर लेते हैं that means आपने प्रोनाउन को पूरी तरह से समझ लिया है। आपको पहले क्वेश्चंस को अच्छे से समझना है। इसमें आपको दो दो ऑप्शन मिल जाएंगे सब में, जिसमें एक ऑप्शन जो है इसके लिए अप्रोप्रिएट है, दूसरा ऑप्शन जो है वो गलत है। तो आपको अप्रोप्रिएट को चुन करके इस खाली जगह में भरना है। अगर आप इसको अच्छी तरह से भर पाते हैं that means you have completed the pronoun section. और इसी तरह से अगर आपको कहीं समझने में दिक्कत है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। तो अगला वीडियो हमारा एडजेक्टिव का बनेगा, उसको भी ज़रूर देखें। मैं इस प्रकार से बिगनिंग से सीरीज वाइज आपकी पूरा का पूरा English Grammar जो है कंप्लीट करवा दूंगा। अगर आप किसी भी तरह का सजेशन देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। Thank you students.